Okay, let's start without wasting time. कब हमें बाय करना है, कब हमें सेल करना है, आज हम वो तीन पॉइंट्स को देखते हैं कि कब कब हमारा बाय होता है, सेल होता है। ठीक है, सबसे पहले अगर मैं बात करता हूं आपकी, तो when to Buy आपका होता है ब्रेकआउट, जब मार्केट में कोई ब्रेकआउट आया होता है, राइट। या फिर क्या होता है, सपोर्ट पे आके पॉजिटिव एक्शन मिले, ये बहुत इंपॉर्टेंट होता है RV setup यहाँ पे, क्योंकि 10 में से 7 ट्रेड तो ऐसे ही मिलते हैं सपोर्ट प्लस पॉजिटिव एक्शन पे, तो यहाँ पे आपको RV setup का बहुत ज़्यादा यूज आने वाला है। Then आपका सपोर्ट प्लस पॉजिटिव एक्शन के बाद आता है आपका फॉल्स ब्रेकडाउन, मतलब मार्केट में अभी मैं तीनों चीज़ें समझाऊंगा कैसे कैसे होती है, तो आपको आइडिया लग जाएगा। सेल when to sell कब होगा, इसका जस्ट अपोजिट ब्रेकडाउन, ठीक है। Then resistance plus negative action, ठीक है। Then false breakout, ठीक है। पता है लोग गलती कहाँ करते हैं, क्यों trading में उनको दिक्कत आती है, स्ट्रगल करते हैं, क्योंकि वो हर तरीके का मूव पकड़ना चाहते हैं, जबकि ऐसे trading होती नहीं है। जब मेरे एरिया में बॉल आती है तब मैं छक्का मारूंगा, नहीं तो मैं सिंगल डबल करूंगा या विकेट बचा के रखूंगा, बस यही गलती करते हैं। हमें टी ट्वेंटी मैच नहीं है यहाँ पे, ये समझना ध्यान से, आपका टेस्ट मैच है। लोग स्प्रिंट करने की कोशिश करते हैं, लेकिन जब स्टॉक मार्केट में पता चलता है तो मैराथन होती है। एक मूवी आई थी बाजार, उस बाजार मूवी में आप सैफ अली खान का डायलॉग था कि कोई भी स्प्रिंट वाले को, आ, कोई भी मैराथन वाले को याद नहीं रखता, सब उसैन बोल्ट को याद रखते हैं। स्टॉक मार्केट में ये अप्रोच लेके आओगे तो या तो वो भी जेल गया था लास्ट में, जेल जाओगे, या फिर अकाउंट वाइप आउट करा दोगे। क्यों? क्योंकि आपने देखो ना, जितने भी लोगों ने स्प्रिंटिंग करने की कोशिश करी स्टॉक मार्केट में, सबका हाल क्या निकला, कहाँ पहुंचे सब लोग। तो आपको जल्दबाजी करके हर जगह पर ट्रेड लेने की जरूरत नहीं है। जब मेरे एरिया में बॉल आएगी ट्रेड लूंगा, ठंडे दिमाग से लूंगा, कैलकुलेटेड रिस्क लूंगा, हर चीज़ को पहले से प्री डिफाइंड होगा। तो इसमें आपको कोई भी, मतलब मैं आपको बता रहा हूँ, लोग हीरो जीरो के पीछे भागते हैं, दस हज़ार का बीस हज़ार कर भी लेते हैं, ऐसा नहीं मैं पचास हज़ार का मैं भी दो लाख कर दूंगा, बट the thing is कि क्या वो दो लाख सस्टेन हो पाएगा, पहली चीज़। सेकंड चीज़, पचास हज़ार का दो लाख करो तो मैं रिस्क कितना ले रहा हूँ, क्या पाँच हज़ार रुपये का रिस्क ले रहा हूँ मैं पचास हज़ार की कैपिटल पे? The answer is all, पूरी कैपिटल पचास हज़ार का रिस्क लिया और दो लाख रुपए का, तो this is a gambling. हम कैसीनो में जा रहे हैं, गैम्बलिंग कर रहे हैं। तो कब कब मैंने आपको पॉइंट्स बता रहा हूँ कि कहाँ कहाँ पे बाय सेल होता है, तब तक जब तक नहीं आना तो वेट करते रहो, ट्रेड को वेट करना है, करना ही नहीं ट्रेड, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ when to buy breakout. Breakout क्या क्या होता है आपका, जैसे आपने देखा होगा एक ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट होता है, मार्केट नीचे, वही जो हमने प्रीवियस सेक्शन में पढ़ा था ना कि तीन तरीके के आपका W pattern, M pattern, breakout, breakdown. हमने ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट देखा था, हम लोगों ने कंसोलिडेशन का ब्रेकआउट देखा था, तो ये ब्रेकआउट हो गया।
ट्रेंड लाइन हो गया, कंसोलिडेट करा मार्केट ने एंड देन ब्रेकआउट दिया। अब तीसरा केस क्या था आपका, नीचे आया और एक डब्लू का ब्रेकआउट दिया। अब इसका उलट क्या होगा, इसका उलट होगा फॉल्स ब्रेकडाउन, ठीक है, सॉरी फॉल्स ब्रेकआउट। अगर ये फॉल्स होता है तो हमें सेल करना होता है कि डब्लू का फॉल्स हो गया, कि ट्रेंड लाइन का फॉल्स हो गया, तो इन तीनों ही केस में अपने को सेल करना है। मार्केट ऊपर गया और नीचे आके सीधा गया। फॉल्स ब्रेकआउट और ब्रेकडाउन की पहचान क्या होती है मैंने भी आपको एक सेशन में बता रखा है, अलग से वीडियो मिल जाएगी। अब ये वीडियो आपको फिर से आई बटन मिलेगी कि how to identify false breakout and breakdown, तो वो देख के आना, फिर आपको एक और आइडिया लग जाएगा। बेसिकली है क्या ना, सब चीज़ें इंटरकनेक्टेड है। जब सब चीज़ें इंटरकनेक्टेड होती है तो मैं आपको बीच में अब ये सोचो कि सारी चीज़ें यहाँ पे बताना शुरू करूँगा तो इसका फ्लो टूट जाएगा जो ये बेसिकली पढ़ा रहा हूँ, ठीक है। तो ये हो गया आपका false breakout, false breakdown. Same चीज इसका अपोजिट क्या होगा, हमने क्या देखा था, एम पैटर्न बनता है डब्ल्यू की जगह पे, एक trend line up trend line बनती है, उसका ब्रेकडाउन दिखता है। अब फॉल्स ब्रेकआउट यानी कि आपका मार्केट आपका नीचे गिरा, फॉल्स ब्रेकडाउन एंड देन आपका, तो इन तीनों ही केसेस में आपको, सॉरी फॉल्स ब्रेकआउट, इन तीनों ही केस में आपको सेल करना होता है। मैं फिर से बताता हूँ अगर किसी को यहाँ पे दिक्कत हुई हो तो। ये मार्केट है और मार्केट ने आपका फॉल्स ब्रेकआउट दिया, देन नीचे गिरा, ठीक है। ये तीनों ही केस आपके सेल के होते हैं, राइट। तो मैंने आपने बाय और सेल के केसेस तीनों देखी, कहाँ कहाँ पे आपका बाय होता है, कहाँ कहाँ पे आपका सेल होता है, राइट। अब आप समझना ध्यान से, RV setup के हिसाब से आपको क्या करना होता है। अब आपकी स्कोर की बारी आती है यहाँ पे। ये तो आपने प्राइस एक्शन सीख लिया, ठीक है, प्राइस एक्शन आपको पता चल गया कैसे होता है। अब स्कोर, अगर ये है स्कोर, ठीक है, स्कोर पे हम रिवर्सल ट्रेड कैसे पकड़ें, ठीक, इसको मैं नाम देता हूँ टॉप बॉटम का। अब मैं आपको थोड़ा सा ना RV setup के पहले एडवांटेजेस बता देता हूँ कि आपको है क्या, यूज़ कैसे करना होता है, तब आपको एक आइडिया लग जाएगा कि हाँ, उसके बाद लिमिटेशन ही बताऊँगा, हर किसी में लिमिटेशन होती है, इसमें भी है। सबसे पहले आपका RV setup में क्या चीज़ होता है, आपको विच इंडेक्स टू ट्रेड, मतलब मैं nifty को बाय करूँ या bank nifty को बाय करूँ, कौन सा इंडेक्स सेलेक्ट करूँ, पहला एडवांटेज ये होता है। दूसरा एडवांटेज होता है कि ट्रेंड बताता है आपका कि बुलिश है बेरिश है, ठीक है, मार्केट ऊपर है नीचे है। तीसरी चीज़ क्या होता है ना, लोग ट्रेलिंग करने की आदत होती है ना, जिनको ट्रेल करना पसंद होता है कि one is to three, one is to four करना है। अगर मान लो आपने एक बाय का ट्रेड चल गया, आपने एक रिवर्सल ट्रेड पकड़ा, कोई भी ट्रेड पकड़ा और वो चल गया, अगर RV setup के साथ साथ चल रहा है ना, तो ट्रेड को पकड़े रहो, ट्रेल करते रहो, ट्रेल करते रहो, वन इस टू टू पे आ जाए कॉस्ट पे ट्रेल कर लो, वन इस टू थ्री आ जाए कॉस्ट पे ट्रेल कर लो, तो ये ट्रेलिंग में आपकी बहुत हेल्प करता है। चौथी चीज़ जो सबसे इंपॉर्टेंट होती है, अननेसेसरी के ट्रेड, जो आपको ओवर trading की प्रॉब्लम आती है ना, अननेसेसरी ओवर trading, ठीक है, ये अवॉइड करने में बहुत ज़्यादा हेल्प मिलती है, बिकॉज जब ट्रेड ही नहीं बनेगा तो करोगे कैसे ट्रेड, है ना। आपको बार बार ट्रेड ही नहीं मिल रहा है, दिन में दो ट्रेड मिलते हैं मैक्सिमम, उन दोनों ही ट्रेड में से आपको पकड़ना होता है, चलता है तो बढ़िया है, नहीं चलता तो रिस्क रिवॉर्ड हमेशा फेवरेबल रहता है। जब मैं टूल्स बढ़ाऊंगा ना आपको कि टूल्स कौन कौन से यूज़ करने हैं, तब आपको एक आइडिया लग जाएगा।
अच्छा, बहुत से लोग आपका पूछ रहे होंगे कि ये शीट कैसे मिलेगा, क्या चीज़ होगा, तो आपको सिंपली व्हाट्सएप कर देना है। क्या इस नंबर पे आपको व्हाट्सएप कर दोगे तो आपको ये शीट कैसे मिलेगी वो मिल जाएगा। अभी मैं फ़िलहाल पूरी शीट और समझना है, और भी चीज़ें मुझे समझानी है, तो उसको ध्यान में रखना, ठीक है। तो अननेसेसरी ओवर trading, कौन सा इंडेक्स चूज करना है, ट्रेंड कौन सा है, ट्रेलिंग कौन सा है, ओवर trading अवॉइड करता है, और स्टॉप लॉस, ठीक है, स्टॉप लॉस और आपका एग्जिट जिसको मैं बोलता हूँ, एग्जिट कब होता है आपका, या तो स्टॉप लॉस पे आता है या टारगेट पे आता है, लेकिन उसकी जगह पे एक जगह और एग्जिट होता है जिसको हम बोलते हैं सिस्टम इनवैलिडेट। क्या बोलते हैं हम लोग? System invalidate. इसका मतलब क्या होता है भैया, सिस्टम इनवैलिडेट का मतलब हो सकता है आपने एक बुलिश ट्रेड लिया हो, ठीक है, बुलिश ट्रेड में आपका चल रहा है, सब कुछ चल रहा है, आपका टारगेट भी नहीं आया, आपका स्टॉप लॉस भी नहीं आया। कई बार आपने मेरे चैनल पे देखा होगा, मैं जो ट्रेड्स देता हूँ उसमें मैं कहता हूँ अर्ली बुक कर लो प्रॉफिट, या फिर अभी रुक जाओ, अभी मत करो प्रॉफिट, या फिर अभी टारगेट से पहले ही कर लो, स्टॉप लॉस से पहले ही कर लो। वो सिस्टम इनवैलिडेट का केस होता है। मैं एग्जांपल समझाता हूँ। लेट से डेटा आपका RV setup का जो है वो बुलिश चल रहा है, ठीक है, ये बुलिश चले जा रहा है, चले जा रहा है, चले जा रहा है, ठीक है। अब बुलिश में क्या हो रहा है, ये इसको टॉप कर गया, ठीक है, टॉप कर गया स्कोर, तो क्या होगा, अब मेरे को तो बुलिश बनना है, मेरा टारगेट हिट नहीं हुआ, लेकिन स्कोर टॉप कर गया, तो मैं टारगेट से पहले ही प्रॉफिट को बुक कर लूंगा। या फिर मेरा इस मार्केट में मैंने बाय किया हुआ है और स्कोर खराब होता जा रहा है और मार्केट में मेरे स्टॉप लॉस से पहले ही मैं एग्जिट कर सकता हूँ। मान लो एग्जांपल देता हूँ, पहले मैं यहाँ पे वापस आ जाऊँ, ये ठीक है, एग्जाम्पल देता हूँ मैं आपको। 47,500 पे मैंने bank nifty को बाय किया, 47,400 मेरा स्टॉप लॉस है और 650 मेरा टारगेट है। मार्केट आ गया 450 पे, अब मार्केट स्पेंड कर रहा है 450 टाइम स्पेंड कर रहा है, लेकिन मेरा स्कोर ख़राब हो गया। जब मेरा स्कोर ख़राब हो जाएगा तो मैं एसएल मेरा ऑलरेडी 50-100 पॉइंट का है, लेकिन मैं 50 पॉइंट पे ही निकल जाऊंगा। क्यों निकल जाऊंगा? Because score ख़राब होता जा रहा है ना। जब सामने दिख रहा है भैया स्कोर ख़राब हो रहा है, क्यों मैं जबरदस्ती ट्रेड में बने रहूँ, राइट। तो ये आपको ट्रेड की एग्जिट बताता है। एग्जिट केवल मैंने बताया एसएल या टारगेट पे ही नहीं होता है, सिस्टम इनवैलिडेशन पे भी एग्जिट होता है। Then 6 point आता है रिवर्सल और आइडेंटिफाइंग टॉप बॉटम। मतलब इंट्राडे में टॉप बनता है, इंट्राडे में बॉटम बनता है, वो कब आपका बनता है वो आपको ये आइडेंटिफाई करके देता है क्या, RV setup, ठीक है। अब चलते हैं, मैं आपको थोड़ा सा स्कोर के बारे में और आगे बताना है मुझे, स्कोर क्या करता है क्या नहीं करता है, ठीक है। आप nifty का ही ट्रेड देखो, अभी भी nifty चल रहा है, बेरिश ही मार्केट है हमारा, वही बेरिश चल रहा है, ठीक है। और आपका अब दिखाऊंगा मैं, अभी स्कोर में आपका बॉटम बन चुका होगा, तो मैं स्कोर में टॉप बॉटम समझाऊंगा। पहले मैं यहाँ पे आपको ये बता दूँ, ये चीज़ आपने नोट कर ली होंगी, मैं उम्मीद कर रहा हूँ, ठीक है। इसमें हम क्या करते हैं, आइडेंटिफाइंग टॉप एंड बॉटम, ठीक है। अभी कैसे करते हैं, लेट से स्कोर आ रहा है आपका फिफ्टी, फिफ्टी से सिक्सटी, सिक्सटी से सेवेंटी, सेवेंटी से एट्टी, ये nifty का स्कोर चल रहा है, ये bank nifty का स्कोर चल रहा है, ठीक है। अब nifty का स्कोर यहाँ से फिफ्टी की जगह पे bank nifty का लेट से चल रहा है twenty, thirty five, forty seven, forty five, eighty five, ठीक है। ये स्कोर आ गया एक सौ बीस, ये स्कोर यहाँ पे आ गया आपका सौ का, ठीक है, ये स्कोर हो गया एक सौ पचास और यहाँ पे आ गया आपका वन हंड्रेड ट्वेंटी। अब जो नेक्स्ट डेटा का निकल के आया वो आया आपका वन हंड्रेड फोर्टी फाइव, ठीक है, और इसका निकल के आया वन हंड्रेड फिफ्टीन। किसका? ये था nifty और ये bank nifty, वन फोर फाइव लिखा है ये और ये वन हंड्रेड फिफ्टीन लिखा है। यानी कि स्कोर ने एक जगह पे मेरे को सिग्नल दिया कि भैया मैं वीकनेस शो करने वाला हूँ, थक रहा हूँ मैं, यानी कि पुट राइटर्स थक रहे हैं, अब कॉल राइटर्स जो हैं आपके आ, वो आने शुरू हो गए, तभी तो स्कोर रिड्यूस हो रहा है। यहाँ पे क्या है आपका ये bank nifty एक सौ पंद्रह हो गया, यानी दो। अब मेरे को ये एरिया अभी फिलहाल इस टाइम स्टैम्प को मैं नोट करके रख लेने वाला हूँ। मैं जब एग्जांपल्स, मल्टीपल एग्जांपल्स आपको देने वाला हूँ, उस मल्टीपल एग्जांपल्स में आपको समझ में आ जाएगा कि टॉप बॉटम क्या चीज़ है क्या नहीं है। अभी मैं सिर्फ आपको थियरी बता रहा हूँ इसकी। अब क्या है इस स्कोर में, अब नोट डाउन करने वाली बात है तो मैं आपको यहाँ पर नोट डाउन करा देता हूँ। How to identify top bottom. तो टॉप का आइडेंटिफिकेशन कैसे होता है, both scores, both scores get top out, ठीक है, एंड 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 लगाए, ध्यान रखना एंड लगाए और नहीं लगाए, बोथ स्कोर्स टॉप आउट, ठीक है, एंड स्कोर रिमेन्स डिक्रीजिंग। तो ये आपका टॉप का आइडेंटिफिकेशन है, मतलब अगली टिक जो डेटा की आएगी वो 140 आनी चाहिए और 110 आनी चाहिए, मतलब क्या आ रहा है कि रिड्यूसिंग है। फिर अगली टिक आनी चाहिए 135 एंड 120, यानी मैंने रिवर्सल का ट्रेड ले लिया, सेल कर दिया, टॉप अप टॉप पे मैंने सेल कर दिया, मैं कंटिन्यू रखूंगा, होल्ड करा रहूंगा ट्रेड को, बिकॉज वो रिवर्सल ट्रू हो गया है। अगर ये वापस से आपका 135 से वापस से 150 आना शुरू हो जाए और ये आपका वापस से आपका 120 आना शुरू हो जाए तो क्या होगा, ये आपका रिवर्सल फॉल्स नहीं था, ये आपका ऊपर ही की तरफ जा रहा है, ठीक है। तो ये क्या मैंने पकड़ा, टॉप पकड़ा। अब ये बॉटम भी पकड़ूंगा इसका किस तरीके से, इसका जस्ट अपोजिट आपका बॉटम होने वाला है। तो आइडेंटिफिकेशन ऑफ टॉप अभी हम लोगों ने इसमें देखा, मतलब मैंने क्या बोला इसमें स्कोर रिमेन्स डिक्रीजिंग, दोनों वर्ड को ध्यान से रखना, both scores get top out and scores remain decreasing, ठीक है। नेक्स्ट आता है आपका बॉटम। बॉटम क्या होता है, इसका जस्ट अपोजिट। जस्ट अपोजिट क्या है, स्कोर आपका चल रहा होगा minus fifty, minus sixty, minus seventy, minus eighty, minus two, minus one twenty, minus one fifty, right. अब क्या हुआ, ये nifty का चल रहा है, ठीक है, और bank nifty का क्या चल रहा है आपका, Minus twenty, minus thirty five, thirty, minus forty five, minus fifty five, minus eighty five, minus two hundred, ठीक है, ये चल रहा है। अब क्या हुआ, अब जो स्कोर निकल के आया वो आया आपका माइनस का वन ट्वेंटी, ठीक है, और इसका निकल के आया माइनस का एट्टी। मैंने आपको स्टार्टिंग में क्या बताया था कि स्कोर आपको स्ट्रेंथ बताता है, अगर स्कोर अच्छा हो रहा है खराब हो रहा है क्या पहचान है, यहाँ पे स्कोर अच्छा हो रहा है, माइनस वन फिफ्टी से वन ट्वेंटी माइनस का रह गया तो स्कोर अच्छा हुआ, तो ये मेरा बॉटमिंग का पहला साइन है। अब मार्केट में आपका बॉटमिंग आउट होने वाला है। सेकंड चीज आपको क्या देखना है ध्यान से कि both scores get top out का जस्ट अपोजिट हो जाएगा, both scores get bottom out and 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 score remains increasing, मतलब माइनस वन ट्वेंटी से स्कोर माइनस वन टेन गया, इंक्रीजिंग हुआ स्कोर या डिक्रीजिंग हुआ? The answer is increasing. Come minus हो गया, पहले माइनस ज्यादा था माइनस कम हो गया, माइनस वन हंड्रेड फिफ्टी से माइनस वन एट्टी हो गया, स्कोर अच्छा हुआ खराब हुआ? The answer is खराब हुआ। माइनस वन फिफ्टी खराब है, माइनस वन एट्टी ज्यादा खराब है, करेक्ट। स्कोर माइनस थर्टी से माइनस फोर्टी फाइव हो गया, स्कोर अच्छा हुआ खराब हुआ? खराब हुआ। Answer is minus seventy, minus three fifty से स्कोर माइनस थ्री हंड्रेड चला गया, स्कोर अच्छा हुआ, ठीक है। तो रिमेन्स, अगली टिक्स लगातार अच्छी होनी चाहिए, तब आपको कॉन्फिडेंस बैठ जाएगा कि हाँ ये रिवर्सल इज ओके। अभी का डेटा देखते हैं अभी क्या चल रहा है, तो उसमें थोड़ा सा आपको आइडिया और लग जाएगा। यहाँ पे अगर मैं देखता हूँ बात को, अब इसी स्कोर को, अभी जो लाइव चल रहा है इसी को देखते हैं, ठीक है। यहाँ पे 117 हुआ, स्कोर रिड्यूस हो गया। स्कोर रिड्यूस होने के बाद क्या नेक्स्ट टिक रिड्यूस हो रही है? The answer is no, आपका टिक रिड्यूस नहीं हो रहा है। उसके बाद में और ऊपर गया, स्कोर खराब हो रहा है, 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 स्कोर अच्छा हुआ, स्कोर अच्छा हुआ और अच्छा हुआ, फिर खराब हो गया, फिर खराब हो गया, फिर खराब हो गया, फिर खराब। अभी आपको एक चीज़ ध्यान रखनी है, मैं एक चीज़ ध्यान में नोट है, इंपॉर्टेंट नोट है, ध्यान से रखना। आपका बॉटम है, हमें nifty का बॉटम पकड़ना है इस ट्रेड से, ठीक है। तो nifty का स्कोर बॉटम पकड़ना है हमें, ठीक है। बॉटम पकड़ने के लिए हमने क्या किया कि 192 में माइनस का चल रहा है ना, प्लस का 25 जब भी आएगा वो मेरा साइन हो जाएगा कि हाँ ये आपका nifty का बॉटम है। पहचान क्या है, nifty का लॉट साइज 50 शेयर्स का होता है, आने वाले टाइम में 25 हो जाएगा तो आपको एग्जैक्टली उससे मैच कर देना है, है ना। तो जो भी nifty का लॉट साइज होता है 25 का, तो उससे हमें पहचान हो जाती है। सेम चीज अगर मुझे bank nifty का टॉप पकड़ना है, क्योंकि bank nifty का तो ग्रीन है, मैं रिवर्सल ट्रेड पकड़ रहा हूँ, टॉप पकड़ना है, तो क्या होगा, जो भी आपका है उसमें आपको माइनस ट्वेंटी फाइव कर देना है। मतलब क्या है, यहाँ पे स्कोर क्या चल रहा है अभी देखते हैं, ये चल रहा है 156, 68, 86, 96, 205, 206, 206। जब भी ये माइनस का 25, माइनस का 15 हो जाएगा, ठीक है, यानी 206 से माइनस का 15 करोगे 191, तब आपका इसमें टॉप हो जाएगा nifty में। तो स्कोर में बस मैंने एक एक्सेप्शन बताया कि स्कोर में कितना उतार चढ़ाव होना चाहिए, एंड, एंड रिमेन डिक्रीजिंग अगर आपका टॉप पकड़ना है, अगर बॉटम पकड़ना है, एंड रिमेन इंक्रीजिंग अच्छा होना चाहिए, ठीक है। चलो और आगे बढ़ते हैं। यहाँ पे आए, अब देखो ये, ये मिला मुझे 250, 258, 246। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो ये आपका साइन मिला मुझे, दिख रहा है ये 246 एंड 233, यानी कि तेरह बज के तीस मिनट पे मुझे एक जगह मिली जहाँ पे मेरे को टॉप बॉटम आउट का साइन मिला। तो तेरह बज के तीस मिनट कहाँ पे आ रहा है, इस जगह पे। आपको एग्जाम्पल देखो मैं मैनिपुलेशन कैसे कर सकता हूँ डेटा में, राइट। अभी लाइव चल रहा है तो लाइव में ही आपके सामने चल रहा है। यहाँ पे आपका एक बॉटम बन गया। अब क्या मैं यहाँ पे फ्रेश शॉर्ट करूंगा? द आंसर इज नो। ये ब्रेकडाउन दिया इसने, मैं सेल नहीं करने वाला इस जगह पे, राइट। तो अब यहाँ पे मैं बाय कर सकता हूँ, द आंसर इज यस। कैसे बाय करूंगा? मेरा स्कोर लगातार सुधरता, मैंने लेट्स मैंने यहाँ पे बाय कर लिया, ठीक है, मैंने इस जगह पे बाय कर लिया, 22,110 पे बाय कर लिया। अब ये चल रहा है कितना, 156। मैं होल्ड करूँ या नहीं करूँ, मैं स्कोर पे देखता हूँ क्या स्कोर लगातार इंक्रीज हो रहा है। The answer is yes. 207, 207, 204, 198, 185, 180, 173, 171, लगातार स्कोर इंक्रीजिंग। होल्ड करूंगा, 50-60 पॉइंट मिल रहे हैं तो मिल रहे हैं, राइट। हमने 22,150 का स्ट्रेडल मारा था, अभी भी वो चल रहा है क्योंकि मार्केट ओवरऑल तो साइडवेज ही थी दोनों, है ना। तो अभी वो उसमें बहुत अच्छा चार हज़ार पाँच हज़ार रुपये का प्रॉफिट हो रहा होगा पर लॉट मल्टीप्लायर का, ठीक है। तो मैं एग्जैक्टली आपको मेंशन ही कर देता हूँ और यहाँ पे ना आपको फिर इसमें डाल देता हूँ। अब मैं यहाँ पे क्या डालने वाला हूँ, इनको मेंशन कर देता हूँ, running profit is 3000 per lot multiplier can hold if risky trader, ठीक है, but we will exit in intraday only, बस, ठीक है। Exit in intraday trade, risky trader को सही कर लूँ मैं, ठीक है, और इसको मैं ठीक करूँ थोड़ा सा, ठीक है, half if risky trader but we will exit in intraday only, ठीक है।
ये मैंने डाल दिया। अब मैं क्या करता हूँ, आगे वापस से अपने जो एनालिसिस को स्टार्ट करता हूँ। आपने यहाँ पे एग्जाम्पल, क्योंकि 150 का स्ट्रेडल है ना, 150 का स्ट्रेडल आराम से पैसा ही देगा, यहाँ पे अच्छा पैसा देता ही है। हम लोगों ने यहाँ पे बेरिश स्ट्रेडल आता है, ये आपको लास्ट सेशन में आपको पता चल ही गया होगा, है ना। चलो आगे बढ़ते हैं। अब मैं आपको उम्मीद करता हूँ कि आपको कैसे आज का ही आपको बॉटम आउट पकड़ना आ गया। जैसे जैसे आगे सेशन आप चलते जाओगे तो आपको पकड़, सॉरी आज हमने बॉटम आउट nifty का पकड़ा है ना, जैसे जैसे आप आगे बढ़ते जाओगे आपको आइडिया लगता जाएगा। मैं वापस से अपनी लर्निंग शीट पे आता हूँ और यहाँ पे मेंशन करता हूँ, ठीक है। आई होप आपको समझ में आया होगा। अभी के लिए इतना ही। See you next session, till then bye bye.